Hello friends, welcome to my channel. आज के वीडियो में हम बताएँगे कि आप अपने बालों को स्ट्रेट किस तरह से कर सकते हैं, वो भी घरेलू चीज़ों से। ऐसे में अगर आप बालों को स्ट्रेट करना चाहती हैं तो घरेलू नुस्खे की मदद ले सकते हैं। इससे आपके बाल भले ही इंस्टेंट स्ट्रेट ना हो, मगर नियमित रूप से अगर आप इस घरेलू नुस्खे का इस्तेमाल करेंगी तो आपके बाल नेचुरल स्ट्रेट हो जाएँगे। तो चलिए हम जानते हैं कि घर पर कैसे बालों को स्ट्रेट किया जा सकता है। बालों में चावल का आटा और कोकोनट मिल्क का हेयर मास्क बनाएँगे, तो चलिए देखते हैं। बालों को मजबूत बनाए रखने के लिए चावल और नारियल का दूध काफ़ी प्रभावी हो सकता है। चावल और नारियल के दूध में कई तरह के एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन बी और विटामिन ई और जिंक होते हैं जो बालों की ग्रोथ को बेहतर करते हैं। साथ ही बालों को स्ट्रेट बनाए रखने में चावल और नारियल का दूध फायदेमंद हो सकता है। चावल और नारियल के दूध से तैयार करेंगे हेयर मास्क। उसके लिए मैं यहाँ पे ताज़ा नारियल लिया है और इस तरह से अच्छे से साफ करके इसको हम कद्दूकस कर देंगे और इसे अब हम मिक्सी के जार में पेस्ट बना लेंगे। नारियल का दूध बालों में लगाने से बालों की ग्रोथ अच्छी होती है और ये आपके बालों को हाइड्रेट रखता है। बालों में होने वाली खुजली की परेशानी को भी दूर करने में मदद करता है। और अब हम इसको थोड़ा सा पानी डालकर मिक्सी में पेस्ट बना लेंगे और इस तरह से हम छलनी के सहायते से इसे हम छान लेंगे। और इसमें अब हम डालेंगे दो चम्मच चावल का आटा। ये बालों में लगाने से स्कैल्प को गहराई से साफ होती है और चावल हेयर मास्क लगाने से आपके बाल स्ट्रेट होते हैं। बालों में नारियल का दूध और चावल का हेयर मास्क लगाने से ये काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। हालांकि ध्यान रखें कि अगर आपको इसमें से कोई भी सामग्री से एलर्जी हो सकता है तो सबसे पहले इसे इस्तेमाल करने से पहले आप पैच टेस्ट ज़रूर करें। हेल्दी बालों के लिए प्रोटीन सबसे महत्वपूर्ण होती है। यदि बालों में प्रोटीन की कमी होती है तो इसी से बाल झड़ना शुरू हो जाता है। इसीलिए चावल का आटा बालों के लिए एक कंडीशनिंग एजेंट और प्रोटीन ट्रीटमेंट के रूप में भी काम करता है। दरअसल चावल के आटे में मौजूद अमीनो एसिड बालों को कोट करने में मदद करता है, जिसके कारण आपके बाल अधिक मजबूत और चमकदार नजर आते हैं।
और अब ये पैक बालों के लिए तैयार हो गया है। तो इसे अब हम थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और इस तरह से हम धीरे धीरे अपने बालों पर अप्लाई करेंगे, स्केल पर भी और पूरे बाल पर भी। और इसे लगाने के बाद हम 30 से 40 मिनट तक इसे इसी तरह से रहने देंगे और फिर इसे हम नॉर्मल पानी से धो लेंगे। आप चाहे तो नारियल का दूध से थोड़ा बाल चिपचिपा हो जाता है तो थोड़ा सा शैम्पू भी इसमें लगा सकते हैं और इस तरह से आप इसका रिजल्ट पा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगेगी तो कमेंट ज़रूर करिएगा और दूसरों को भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। तो और यदि आप भी अच्छे हेयर पाना चाहते हैं तो इसे आप हफ्ते में एक बार ज़रूर करें और कुछ दिन करने के बाद ही आप इसका रिजल्ट पा सकते हैं। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।